हलो फ्रेंज आप सभी का स्वागत है फ्रेंज आज आप सभी को हिंदी का पेपर हल करने का तरीका समझाने वाले हैं फ्रेंज जो छात्र अभी तक हिंदी में कुछ नहीं पड़े हैं उन छात्रों के लिए भी आज का वीडियो सबसे इंपोर्टेंश आभीत होगा और जो छात्र हिंदी की तैयारी कर चुके हैं उन छात्रों के लिए भी आज का वीडियो बहुत ज्यादा उप्योगी साबित होगा आज आज आप सभी को बताएंगे कि जिन प्रशनों का एंसवर नहीं आता है तो उन प्रशनों का एंसवर भी आप बोर्ड के एक्जाम में कैसे देंगे डेखें फ्रेंस आप सभी का 22 फर्वरी से हंदी का पेपर हैं प्रशनों का पेपर हैं तो उन प्रशनों का एंस्वर आप्टिक से कैसे हल करें फ्रेंस यह यूट्यूब पर ऐसा वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा आपको अधम नया तरीका बताने वाले हैं बस इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ठीक है देखें जितने भी छात्र कच्छा 10 के हैं चाहे कच्छा 12 के हैं उन सभी छात्रों के लिए आज का वीडियो बहुत उप्योगी होगा इस वीडियो को कमजोर से कमजोर छात्र भी देखकर हिंदी में आसानी से पास हो सकते ह हिंदी के साथ में आप सभी को बताएंगे कि जो हिंदी का कापी होता है उसका लिखने का सही तरीका क्या होता है आपको इसमें बताने वाले हैं साथ में आप सभी को यह भी बताएंगी कि जैसे गद्यांस हो गया पद्यांस हो गया चाहे संस्क्रीट का हो चाहे हिंदी का हो आप बिना पढ़े भी उसको कैसे हल कर सकते हैं ठीक है बहुत ज़्यादा जब दस ट्रिक आपको बताने वाले हैं फ्रेंस तो आप व्यूडियो नंबरों की बहुचार कर देगा ठीक है तो बस तरीका पता होना चाहिए ठीक है देखे फ्रेंस जैसे हिंदी का पेपर है इसमें माल लीजिए कि हमें कुछ नहीं आ रहा है फिर भी आप पिना पढ़े इस प्रश्ण पत्र को कैसे हल करें देखे फ्रेंस पहले आपको बता प्रश्ण है चाहे संस्क्रीद को का है चाहे आपका हिंदी के सभी प्रशनों को हल करें आपको बताएंगे कापई कैसे लिखेंगे सभी बप्रश्ण आता यह 21 नंबर का सवाल हैं पहले देखेए आप इस प्रश्ण का पहले देखिए द्यान से पढ़ें और माली जी प्रश्ण का answers आपको नहीं पता है इसका answer कैसे देंगे देखें निम्ह रिखित पध्यांस पर आधारी थीन प्रश्म के उत्तर देना रहता है यह कितने नंबर का रहता है छे नंबर का प्रश्ण रहता है अब यहां पर जो गध्यांस आपको देगा इस गध्यांस के बारे मालिजी आपको कुछ नहीं पता है तो आप पहले इस गध्यांस को ध्यान से पढ़िएगा अब पढ़ेंगे तो इसी गध्यांस में आपको कार्य करते हो यह एक ही रूचिय के हो इसी प्रकार प्रकृती और आचड़गी समानता भी आवश्यक आवांचनी नहीं wichtig सब्सक्राइब नहीं दो भुविन प्रकृति में बराबर प्रीति और मित्रता रही है राम धीर और शान्त प्रकृति के लचमर उम्र और उद्दत सोभाव के थे दो भायों में अब देखें जैसे माली इतना पढ़े आप देखें यहां पे जब मित्रता मित्रता सब्द का परयोग किया गया है इसे तुरंद आपको पता चल जागा कि मित्रता नामक पाट से लि रहता है राम सब्सब्सब्स पकड़ सकते है आचार राम चंद्रशूक्ल जी इसके लेखक है यह दो सब्सब्सब्स पकड़े और देखें इस पर प्रश्चन पूचता कैसे पूचता है ठीक Yay dziहां पे आपका देखते रहें अब देखिए इसका प्रश्ण का एंस्वर आप कैसे देंगे माल लिजी इस प्रश्ण का एंस्वर आपको कुछ नहीं पता था बस आप लिखते हैं समय ध्यान दीजेगा कि बस एक्जाम में पहले नंबर तो जब कापी मिलेगा इधर इसके हल से दो लाइन ख प्रश्ण है ठीक है और इस तरह थोड़ा जैसे बतार बस साफ तरह लिखेंगे एक्जामनर नंबरों की बारिस्ट करेगा ठीक है फ्रेंस देखें पहला जो प्रश्ण है इसका कैसे लिखेंगे पहले लिखते समय आपको ध्यान क्या देना है कि जिस गद्यांस के एंस्व लिखना है जब इसको लिखना है तो पहले क्या करेंगे यहां पर एक दो सफद लिखा है प्राराम कि दो षब मैं इससंफे लिख लेंगे देखें इहां पर लिखिए गा एक लाइन छोड़के कैसे जैसे पातार इसी तरह बड़ के एकडाम कापी को लिखियेए गह देके तो आप च संख्या कौण 21 यहां पर डाल यहोटर संख्या कान कौन सा है 21 नंबर है 21 का आपका का को डीख लिकिए ख है तो खा लिखिए तो कह इस कवला यहाँ पर कह डाल दीजीए और इसके देखने में काँ पिसुन्दर स्वच्छ लगें अब आपको क्या करना है कि इस टार्टिंग के एक दो सब्द लिख लिजेगा ठीक लाइन छोड़के जैसे हम लिखा है मित्रता यहां पी लिखिये मित्रता के लिए एक दो सब्द बस लिख लिखिए प्रारण के और यहां से डाट डाट प्राश्ण में लिख लिएगा खूग निभी जैसे एक्जामनर को यह पता चल जाए कि आप कौन सा गध्यांस किये हैं ठीक है निभी लिखने के बाद आपको क्या करना आपको क्या करना है अब दो लाइन चोल लीजिए पहला प्राश्ण आप से संदर्व मिल गाएं अचार रामचंद्र शुकली जी ने लिखा है तब देखें इसका संदर्व लिखेंगे तो आपको संदर्व बता रहें इसी तरह लिखिएगा ठीक है प्रस्तूत गद्यास हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड ठीक है गद्य खंड से अब देखें पाठ का नाम क्या है मित्रता था पाठ का नाम फ्रस ब्लैक प्रस बस साफ सुत्रा मित्रता लिखिएगा मित्रता नामक पाठ से लिया गया है लिया गया है इसके लेखक इसके लेखक इसके लेखक कौन है? आचार देखें इसको ब्लैक पैंस से प्याट का नाम आचार राम चंद्र शुक्ल है आप देखें माली जी पहे नहीं तो फिर भी आपको ट्रिक बता दिए कि आप ट्रिक से कैसे पाठ का नाम पता कर लिए और राम से पता कर लिए आचार राम चंद्र शुक्ल जी है तुरंत ऐसे लिखे से कै 모습 अपन टोटल भी आउंपर मिल जाएक नाम छ difी आपसे कहता है प्राश्लिन में यहां पर देखिया реш हंकित अंस पहला कि बनालीजीए घेटिंग कैसे बनाएंगे यहां पिलिखाए ने रेखांकित अंस की ब्याक्ख्या यहां लिखेंके रेखांकित अंस की ब्याक्ख्या ठीक है रखांकित अंस की ब्याख्या लिख लिजिए और देख लिजिए माल लिजिए आपको इसकी ब्याख्या नहीं आ रहा है ठीक है देखें इसकी जब ब्याख्या नहीं आगा तक कैसे लिखेंगे जैसे यह रखांकित इसी की ब्याख्या करना है कि मित्रता के लिए आव करना है तो आप क्या चीजिए का इख बस तरन देखेगा तुरंत बाड़ बढ़ यहाँ से लेकर यहां से लेकर ब्याइब भार जाएक है थिक है अब देखिये इसका आई अब यहां लिखेंगे जैसे मित्रता के लिए के लिए यह आवश्चक यह आवश्चक नहीं है कि दो मित्र का सौभाव एक जैसा हो एक जैसा हो ठीक है उनकी आच्रण ठीक है एक जैसा हो लिख लिए लिखने के बाद लिखेंगे उनका आच्रण भी एक समान हो एक समान हो अपने सब्दों में थोड़ा सा इस जो दिया रहे हैं इसी को तोड़ के लिख लिजिएगा ना एक समान हो कि अध़े उनकी रूची आधेस ब़ूची की बारें पुरा उता ले मतलब देखिए उनकी रूची तो कि इसी तरह जितना कहें पुरा उताते हुए पुरा वाखिको अदम उतार लिजेगा ठीक है यहां तक पूरे वाखिको जो लाष्ट लिखा रहेगा पूरे वाकिको यहां पर उतार दीजेगा मित्रता खूब निभी यहां पर मित्रता खूब निभी तो इस तरह दीजेगा देखिये आपको जैसे वागिया देखिया यहां पे संधर्व जैसे वाथ इसी तरह लिखिए गा रेखांकित अंस की ब्याक्ख्याव आपको जैसे वताए थोड़ा इसी अपने शब्दों में तोड़ के लिख लिजीए गा यह अन्य था पूरे जितना भी हिंदी में लिखा है पूरे वाक्य को जैसे के तैसे उतार देंगे तब भी एक्जामनर आपको पूरे के पूरे नंबर देगा ठीक है जैसे इसको देखाएगा इसको देखाएगा इसको देखाएगा दो नंबर इसको देखाएगा आपका एक लचमर के सवभाव में क्या अंतर है तो इसका इंस्वर आप एससे लिखेंगी आपको इसका इसका इंस्वर मिल जाएगा यहां पर तीसरा नमबर लिखीएगा और देखिए जहां पर राम और लचमर शब्द कहा होगा वही पैरागडॉर आप उतारना देखिए जैसे यहां यहां से राम और लच्मर के बारें का तो राम यहां पर लिखा है और लच्मर यहां पर पूरा पारग्राफ यह सेम टूसेम उतार दीजिएगा यहीं इसका एंसर हो जाएगा ठीक है जैसे यहां पर अंसर क्या है आपका पूछा है राम और लच्मर के सवावां क्या अंतर थ प्राकिर्थी के थे प्राकिर्थी के थे जब की लच्छ मॉल ठीक है लच्छ मॉल उम्र और उम्र और देखें ठीक है उम्र और इतना लिखेंगे उठ दो सोभाषे थे जैसे पर उतार आंगि लिख्ला रहे देख कि उतार की अबस Paul कर यृजिकरं एक लुक्यॐ अब इसके आगे कि दोनो है उन्हें बहुंग है कि दोनों भांहीयों में लिखेंगे 2 भांही हम्हें अत्यहन अध्यांत प्रगाण प्रगाण सिने था इसने था इस तरह राम और लच्छमर के बारे में जो पारगराप दिया रहेगा यहां पर उतार ना रहता है ठीक बस आपको क्या ध्यान देना कि कापी लिखते से प्रस्कार्पिट नहीं करना ठीक है समझ में आ गया अब देखें ज सभी को अब देखें यहां पर आथाम दिया है माली उपर वाल प्रश्न का इंसर आपको नहीं समझ में आरा ते नीची वाले प्रश्न को भी देखिए आप कैसे पता कर सकते हैं आपको बस ट्रिक बता रहे हैं देखें बोर्ड की एक्जाम में दोनों पारगराप में से एक परगराप आपको ऐसा मिलेगा जिसमें आपको पढ़ते ही आपको तुरंत पता चल जाएंगे किस पार्ट से लिया गया है ठीक है यह पता चल जाएगा जैसे मित्रता है तो आचाराम चंद्र शुक्री जी है ममता आ जाएगा आपका जैशंकर प्रशाद जी यह बस आप चिपा है इंसा का दूसरा नाम या दूसरा रूप त्याग है और हिंसा का दूसरा रूप या दूसरा नाम स्वार्थ है जो प्राया भोग के रूप में हमारे सामने आता है पर हमारी सब्यता ने तो यहां पर सब्द पकड़ यह क्या लिखा है सब्यता सब्यता ने तो भो भोग भी त्याग में ही पाया जाता है सुरूति कहती है तेन यक्तेन भुंज था इसी के द्वारा हम व्यक्ति व्यक्ति के बीच बीच का विरोध को मिटाना चाहते हैं हमारी सारी नैति चेत्ना इसी तत्तों से ऊध्प्रोथ है अब देखिए यहाँ पर जैसे सब्यता आ गया सब्đता की बात किसमें कहा जाता है आपका भारती संस् nữa है कि नाम पार्ट जो है संस्कृत Hallspace इसका अम भारति संस्कृति नमक पार्ट से लिया गया आप गशाँ है टौक्ड राजंदर परशाद जी आपको परणफ पड़ेंगे तो उसमें कुछ इसे शभ्द śब्द मिलें जिस शबद को आप देखके तरंत उसका पदा कर सकते हैं कि किस पार्ट से लिया गया है ठीक है दें कि आपको ये दोने पार अगराफ बता दिए ता आपको एक घुर करके जैसे आपको पहले वलब पारफ आप अगराफ हल की है उसी तरह किया करना गद्यांस का सीर्षक लिखना सिर्षक हो गया भारती संस्कृति हो गया रखांकित अंस की ब्याक क्या था आपको यह इसका एंस्वर आ रहा है ठीक है नहीं तो उसको जैसे के तैसे जो पूछा रहा है उसी को शेम उतार दीजिएगा फिर नयतिक सिद्धान तो यहां नयतिक सिद्धान देते इससे आप क् शब्द लिखा है इसके पहले वाले वाकिए यहां से लिके पूरा यहां तक इसका एंस्वर उतार दीजिएगा आपको पूरा नंबर एक्जामनर देगा एक नंबर भी नहीं काटेगा ठीक है तो चलिए आपको गध्यांस से संबंदी जो प्रशन थे आपको बताएं अब इसमें भी दो आपको पद्यांस देता है दो पद्यांस में से एक पद्यांस ऐसा मिलेगा जिसमें उस लेखक का नाम चीपा रहता है और उसमें उस पार्ट का नाम चीपा रहता है बस आप देखते चले जाएए आपको बताते हैं यहां पर पद्यांस है इसमें से तीन प् पध्यांज देखाते हैं ठीक है देखी आपके सामने अगला पध्यांज अथवा में करके देगा अब इस पध्यांज को थूढ़ा ध्यान से पढ़िए अपको इसी में मिल जाएगा पाठ का नाम और सिम मिल जाएगा आपको लेखा कना देखे खावाला जो है उधो मोही ब्रज विश्रन नाहीं ग्रिंदावन गोकुल बन उपवन सगन कुंज की चाहीं प्रात समय माता जसुमती अरुनंद देखी सुक पावत माखन रोटी दहयो सजायो अती हीत साथ खवावत गोपी गवाल बाल संग खेलत सब दीन हसत सिरात सूरदास देखें मिल गया ना सूरदास धनी धनी ब्रजबासी चिंसो हीत जादू टाट मिल गया सूरदास इसका मतलब हुआ कि यह सूरदास के द्वारा लिखा गया सूर सागर क्या है सूर सागर ठीक है सूर सागर देखें अब इसका ज अब इसका एंस्वर आपको लिखना रहेगा तक कैसे लिखेंगे आपको जो तरीका बता है वही तरीका अपनाईएगा पहला नमबर यह प्रेशन नमबर 22 है यहां पर क्या किजिएगा जिसे काफी माल लिजिए यहां पर आपका भर गया आप क्या करेंगे आप एक पेज मत खिछ लिजिए ठीक है जैसे आप पता चल जाए जब देखें तो समझ जाए कि अलग को एस्टेन है अब यहां पर जैसे अगले प्रशन को लिखना इस्टार्ट करना एक दू तीन लाइन छोड़ दीजिएगा और यहां लिखिएगा प्रशनोत्तर संख्या प्रशनोत्तर संख्या 22 नंबर का तो 22 लिखिएगा और यहां पर लिख लिजिए अथवा इसलिक जब अथवा लग किजिएगा तो बगल में इस तरह कोश्टन अथवा लिख लिजिएगा ठीक और इस तरह इससे अंडरलाइन कर लिजिएगा अब देखिए जैसे यहां पर लिखना है कि डाट करके जैसे समझाय थे गद्यांस वाला उसी प्रकाइश में भी करना है और लिखना लाश्ट के एक जो सब्द लिख लिजिएगा हसत अब देखिए इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है कि पहले आपसे यहीं पूछा है संदर्व पूछा क्या पूछा है आपसे संदर्व जैसे गद्यांस का संदर्व लिखे उसी तरह पद्यांस का भी संदर्व लिखना है तो आपको तो दो चीज पता चल गया कि पह आपको तरीका वही है लिखने का चलि लिखें बताते हैं लिखेंगे प्रस्तूत देखें पद है यह पर लिखेंगे प्रस्तूत पद्दांस हमारी पाठ पुष्थक पाठ पुस्तक हिंदी ठीक है हमारी पाठ पुस्तक हिंदी के अब देखेंगे आप क्या है आपका पध्यासत लिखेंगे काप बेखंड क्या लिखेंगे काप खंड काप बेखंड से सूर सागर यहां क्या लिखेंगे सूर सागर है ना सूर नामक पार्ट से लिया गया है ठीक है लिया गया है ठीक इसके रचईता कोई है ठीक है इसके कभी कोई है इसके रचईता देखिए जब आपका पध्यांस रहेगा तो रचईता लिखा जाता है और जब गद्यांस रहता तो वहां पर लेखा की लिखा जाते इन दो शब्दों को जुरू ध्यान दिजेगा इसके रचईता सूर्दास है इतना इसका लिखेंगे तुरंट एक्जामनर देखेंगे इस पकार से लिखेंगे तुरंट आपको दो नमबर तो आपको आप यहाँ पर पध्यांस और गध्यांस में सही आपको एंस्वर निकाल के बता रहे हैं कौन से पार्ट है किसने लिखा है ठीक है इसी आप लिखेंगे अब लिखेंगे जैसे इससका अपकर करना है रेखांकित की ब्याक्षा करना है और आपको क्या करना है जैसे माली जी आप इसको पढ़ रहे हैं पढ़ने के बारे में समझ में नहीं आ रहा है कि इसका रिखांकित अंसकी ब्याख्या क्या है तो आपको कुछ नहीं करना है बस यहां से लेके यहां तक है तो पूरे यहां से जहां से पूछा यहां से लेके पूरा लाश तक अप उ पोरर जैसे लिखाए नहीं कि अब यसा को को यहां पूरा इसी तरह से इसाह उतार करना रहेगा ते कि यहां पर यहां सब्सक्राइब microbiota अगला नमबर को जो सवाल यहां पर प्रारंब होता है वो है आपका दिये गए संस्क्रीट पद्या यहां पर क्या रिखा है संस्क्रीट गध्यांस में से किसी एक का संदर्व लिखना है और हिंदी में उसका अनुवात करना है देखिए इसको भी ट्रिक से कैसे आप से लिया किया है और इसका हिंदी में अनुवात बहुत ज्यादा सिंपल होता है आप इसको देखिए देखिए क्या है कि एम नगरी विवी धर्माडाम संगम अस्तली महात्मा बुद्ध तिर्थकम पासवना संकराचार कभीर गौस्वामी तुलसीदास अन्यच बहव महात् गत्यस्वा सुईया विचारान प्रसारयान ना केवलं दर्शन सहीत्य धर्मे अपीतु काला छेत्र अब इयम नगरी विविदानाम कालान सिल्पानाम चा किरते लोके विश्रुत अत्रयत्यक कोसे यसाठिका देशे देशे सर्वत्र इस्प्रिहंते देखिए अब यह हो ग सबस्ती हैं यहां प Ari को सोगया यहां बिखिए आपघर हो गया किस नगर नेने यह भी नगर वाला चिप्टर कॉणसाрий आप सभी को पता आ कुण अप पार Nicoo अब देखें इसका answer आपको लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे चलिए इसको भी लिखके आपको बताते हैं कि आप इसका answer कैसे लिख सकते हैं बोर्ड के exam में simple होता है इसका भी देखें आप संदर्व पूचा है और एक हांकित अंस की ब्याक्था पूचा है ठीक है तरफ संक्या पर्श्नुचड़ा क्र संक्या संक्या हैto राएकंते हुआ आपको बताएंगा कर सकते यह प्रह जो पूचा इसको लिखते हैं पहले नमपत्र यहां पर दिया है कि इयम नगरी एक दो सब दिखेंगे जैसे बता रहे है तो उसी तरह और डाट डाट करके लास्ट में लिख लीजिएगा क्या लिखेंगे इस प्रियंते इस तरह लिख लीजिएगा ठीक अब देखें यहां पर संदर्व कहा है पहले संदर्व कहा है तो यहां संदर्व देखें लिखेंगे अब और के संदर में लिकेंगे यह लिखेंगे फाज्टूस में कर या फाज्टूसी मैखतरा घड्यांस में हमारी पाठ चाज्दूस मेर्यनexist का निए अब BENSON हिंदी के संस्कृत खंड का से लिए गया है संस्कृत खंड के वरादसी नामक पाट से लिया गया है नामक पार्ट से लिए गया है ठिक इसेना निखे लेंगे अब दिखे कहिंए अनुवाद करने में कैसे करेंगे यहां पिख्याआओ हिंदी में अनुवाद ऑपकुला कर। पूश्टे मन होजा ाप हिंदी में अनुवाथ करना रहेगे हैं करें हिंदा कैसे करें, आपको कुछ लए करना है, विश्जण यॉझा है, इसको अठा रहा है, जैसे विश्ण लिखा तो गीसे सब्केumm, इस इसको लिखेंगे कि यह मतलब यह बस यह सब दिखें यह और यह है इस तरह था थी ऐसे सब्दों को आप जोड़ दे रही है विजैसे इम नगरी विवीद धर्माडाम संगम अस्तलित अब क्या लिखेंगे यह लिखेंगे कि यह नगर नगरियत नगर लिख दिजिए विवीद धर्म अपका संगम अस्तलिः संगु को अब डिखेंगे इसे लिखा है महात्मा बुद आप लिखेंगे नगरे महात्मा बुद क्जीए अब तिर्थ कर, पासर्वनात, संकरा चार, कभीर, गो स्वामी, तुलसी दास, तुलसी दास ठीक है, अन्य बहुत, मतलब बहुत, महात्मा, यहाँ ठीक है, जैसे आप शब्द लिखाताँ इसी को यहाँ बस उतार रहेें, अपने विचार प्रसार किये अब यहां पर इसका हिंदी कैसे बनाएंगे ना केवल दर्शन ना केवल दर्शन साहित धर्म अपीतु कला छेत्र यह नगर विवीत कला सिल्प और कृति लोग फिशृत विशृत इस तरह लिख या अत्राया में यहां से अटा देंगे ठीक है लिख देंगे और सण को से मुझा चाह आबकु इस पे आपको पूरा मिल जाएगा दो नंबर तीन नंबर इस पे मिल जाएगा ठीक है टोटल पांस नंबर कराएगा तो आप बिना पढ़े भी इसका एंसर आप आसानी से देर सकते हैं समझ में आगे ना अग देखिए आपके सामने अथवा में देता है इस पढ़ेंगे एक आपको दोनुओ में आप यहां से संस्क्रीत का हो इस ही ने पारट का नाम छीपा रहता है व्योर्ष नंबर आको प्रसमय का तरीका पता होना चाहिए अब देंगे आपके सामने यहां से अब आता है बद्द्यास वाले १oud 이ाष कश्य को कर तो आपको तरीकाई पता है प्रशन लिखने का तारीका बताती है, अब इसको कैसे करेंगे किश्विध गुरुते भूमे, किस्विध उच्चतरम, चकहाद, किश्विध शिगरतम वताद, किश्विध बहुत्रम, त्रडाद आटब किस्विंद शब्द का प्रियोग जहां पर आपको मिले जादा से जादा ठीक है तो वहां पर आपका जीवन सुत्राई पार्ट होता है कौङ सह प्रस्टूत प्सट्राई किस तक हिंदी के संस्क्रीत कल्द के जीवन मिल्याध sec 你गilsana सब्सक्राइब करना है कि आप जरूर आप तीन नंबर का प्रश्ण रहेगा एक नंबर या दो नंबर इस प्रश्ण पर जरूर मिल जाएगा ठीक है आप जैसे बता हैं जाए संस्क्रीट का लिक्त के अभी आप सभी को समझाएं और इसको आप सभी को बता रहे हैं जैसे इसी तरफ सेम्ट से उतार दीजिएगा अब आपके सामने 25 नंबर का प्रश्ण आता है इस प्रश्ण का एंस्वर आप बिना पढ़े भी आसानी से दे स या उसी खंड काव एको हल करना रहता है ठीक है जैसे देखिए आपको मुक्ति दूत खंड काव के आधार पर नायक का जैसे नायक महत्मा गादी जी का चरेत्र चित्रड़ की विसेस्ता लिखना है कैसे दिखेंगे तो आप इसके बारे माली जी इसको पढ़े नहीं है फि दूसरह बन जाएगा कि अहिसा बा इतेञा है दूसरे बना सकते हैं तीसरे इसका बना सकते हैं इसके विसेका धा समय की अहिंशा वाधी करिश के विके उद्यारक थे कि उद्दार क उद्दार कि इस प्रकास हैं इंगे इंग के सकते हैं तुकि आप बिना पढ़े भी पासानी से महात्मा गाधी जी के बारे में लिख सकते हैं अब आप इसमें अगला नंबर का फ्राश्ट पूछता है कैसे पूछता है आप से प्रस्ण पूछेगा कि जीवन परचय के बारें पूछता है जीवन परचय तो आप याद कल लीज़ीगा याद रहेगा तब आप आसानी से लिख सकते हैं अन्य था आपको सज्फन तो थोड़ा पागार हुआ सूर्दाज जी हुए इनका जीवन परचे आपको लिखना पड़ेगा तो थोड़ से याद भी करने का प्रयास कीजिएगा अगर संस्क्रित के कंठष्ट कुछ स्लोक होते हैं तो आपको एक स्लोक लिखना रहेगा पेपर में ताप एक स्लोक जरूर लिख प्रश्ट नोत्तर संख्या 27 ठीक है अब आप स्लोक लिखना यहां पर स्लोक हेडिंग बना लिजिएगा स्लोक होगा इस तरह स्लोक लिखने के बाद अब दिखिए जैसे आपको स्लोक माल यह पेपर में स्लोक नहीं आदे फिर भी आपका इसे लिखेंगे स्लोक तो देखि चा किजिएगा कि आप लिख दीजिएगा जो कि माना किया रहता है लेकिन आप लिखेंगे तो एक्जामनर ध्यान नहीं देता है तो आपको जरूर उस पर नंबर दे के आगे बढ़ जाएगा जैसे देखिए यह है यह आपका स्लोक है इसी दोनों स्लोकों में से चाहिए और ने खीका को लिखो दिजएगा चाहिए इसको वहाँ पे आप लिख दीजिएगा एक नंबर जरूर आपको दे देगा ठीक है तो फ्रेंज देखें किसी भी प्रश्ण का ऐंस्वार आप छोड़के मत आईएगा आपको सभी प्रश्णों का ऐंस्वार जरूर देना है ह कर रहें से जेसे संस्क्रीट के उत्र पूछ रहा है तो संस्क्रीट के और याद कर लेजिए थोड़ा स prasants को आपको चालेसा बतांते हैं Star यहादि निबंद पूझ दिया आपको कम सकम पांच निबंद देता है पांच मेंसे क्या करता है एक निबंद का इंस्वर लिखना रहेगा अब दीजिए भारत में आतंगवात काड़ और निवार जनसक्या पृद्धी के काड़ और व्यरोजगारित इसमें से जी से पिर संख्या प्रश्णोत्तर संख्या 29 दालिए गार यहाँ लिखिए गनी बंद नीबंद लिख रहा है किस पर निबंद लिख रहा है तो आप उस को लिख लिजिए का आप लिख रहे हैं जन संख्या विर्द्धी दिखें सेकेंड वाला है बुक्ति और चैन संक्या जए विर्दि रिभरा कारल और लाव सते लिखेंगे अब आप यह वताईए disabledने गरें जन संक्या कि विर्द दी ने से क्या फायदा हो सकता है ठीक है उसके खाल क्या हो सकते हैं इसके बारे में आपको लिखना है तो देखे परला मते जणसंख्या जब भिरिधी होगा किसी भी देश का विकार क्स С क का जाएगा ठीक है विकास रुतेगा सभी छहते रों को जो आसर होते चाहे पहने के हो चाहे खेल कूद के हो सभी औसर कम हो जाएगा आप अपने परिवार में देख लीजिए यदि आपके परिवार में दस सदस से हैं तो सभी को पहने का आउसर सही से नहीं मिल पाता है ठीक है तो आउसर आपको कम मिलेगा ठीक है पर तीक छेत्र में आप क्या स उसको उसको क्या कीजिए अच्छे तरीका से जैसे आप सभी को पढ़ाएं यह सब जन सब्सक्राइब बिरिद्दी के काल लाप हानी ठीक है आतांगवाद के काड़वन निबंद यह सबी आप सभी पढ़ाएं तो उसको आप जरूर से देख भी सकते हैं ठीक है फ्रेंस ब्रस्णों का एंस्वर आप कैसे देंगे ठीक है को देखिए बहुए कल्पी जितने भी प्रश्न रहते हैं पहुए कल्पी आएंगे सास से आछ प्रशन आपको ऐसे पूछे जाते हैं कि आप 10 दिन भी पांस दिन भी पड़े होंगे आप आपको जरूर आएगा वह उःकल्पी प्रस्णों में अब दिए साथ से आफ प्रस्ण जैसे आपको आता है कुछ प्रस्ण सबसokते हैं अपको माल समझ में नहीं आ रहा है तु उसका इंसर कसे देंगी क्यािक वुए निम्पियर कीजिए अब देखिए आपको OMR सीट पर इसका एंसवर देना रहता है यदि एक बार OMR सीट भर देते हैं तो उसमें किसी प्रकार का शंसोधन नहीं कर सकते हैं तो आप देखिए जब धी OMR सीट को भरना होगा तो आप क्या किजिएगा कि कम से कम आपका देर घंटा समय बीत जाए ठीके डिर घंटा तक आप दिर गुतारी प्रशनों को जैसे ट्रिक बताए उसी ट्रिक से हल किजिएगा ठीके आप कड़ समय बीत जाए तो आप क्या को अपने फ्रेंड से बगर में जो चात्र बैठेंगों हो सकता है कि उसको उसके द्वारा कुछ आपको help मिल जाए का दो आठ प्रशन को सही नहीं कर सकते हैं यानि को अपको प्रशन का इंस्वा सही पता चल जाएं तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं इसलिए OMR सीट को एक दिर घंटे या दो घंटे के बाद ही हल करिएगा अब देखें मालीजे कोई भी आपको help न मिला तो आप प्रशनों को तो पहले नमबर छोड़ना नहीं है मालेजी पहले से आरहा है आपको आपको प्रश्न में आपको मिल जाता है की सभी सही है क्या लिखें के सभी सही सभी सभी वाला mencioni जहां पर मिला तो पहले नहीं बद उसको टिक माल लीजिए का 100% आपका 95% तक उम्मीद रहता है कि यह प्रस्ण सही रहता है दूसरे नंबर पर आपको ऐसा प्रशन मिल जाए कि A और B कि A और B सही है यह प्रशन का मार दिजिएगा 95% तक यही प्रशन का इंश्वस सही होता है इसके अलावा इन प्रश्णों के इलावा आपको यदि जो प्रशन मिलता है जैसे माल लीजिए कि आपका B और C वावई कलपी प्रशनों में B वाला अपसन और C वाला आपसन सबसे अधिक निसान लगा को पता चले कौँ कौन साप्षन सभी अब दिखे आगे चले आईए आपको बी और सी सबसे ज्यादा आपसन मिलता है देखने लिट्थ कि यहाँ पर 20 गया वजय तो आपधोन सबया स्भाफिए थी कॉभ आगे प्रश्ण को सब्सक्राइब करें ध्रस्त्र laughing लिट्थ कलिए और यहां पर क्या है वी आपसंश वह और फ्रसस्थ अब देखें यहां पर क्या आपका B, यहां पर क्या है C ठीक है और यहां पर इस प्रश्ण में क्या सही है देखें B और C सबसे ज्यादा प्रश्ण आपको मिल रहा है देखने के लिए न देखें और यहां पर इस प्रश्ण को देख लीजिए C वाला आपसन सही है तो सबसे वो लग पे निर्वा करता है कि आपका लग कैसा है यदि लग सही रहा है तो सभी वह विगल भी प्रशन भी सही हो जाता है कभी-कभी ठीक है देखें फ्रेंज जितना भी पेपर था आप यदि अभी तक कुछ नहीं तयार किये थे यह ट्रिक बस लगा दीजिएगा और जो एक चीज़ द्यान दीजिएगा किसी भी प्रशन का एंस्वर आपको बोर्ड के एक्जाम में किसी भी सब्जेक्ट में छोड़के नहीं आना है ठीक है तो फ्रेंज देखें जितना भी तरीका बताएं आपको यह तरीका कैसा लगा है कमेंट बाक्स में उसके बारे में नहीं है ते चलो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक अधिक वीडियो को सेर करें